नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका recruitment jobs यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, पावर ग्रिड की तरफ से यहाँ पर बहुत बड़ी बम्पर भर्ती निकल के आ चुकी है। दोस्तों, बिजली विभाग में यहाँ पे आपको अगर काम करना है तो अच्छी खासी बम्पर भर्ती निकल के आ चुकी है। सैलरी भी बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है। दोस्तों, फीस भी कम है और बहुत सारी पोस्ट है। तो चलो देख लेते हैं डायरेक्टली ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे कौन कौन सी पोस्ट निकली, कितनी सारी पोस्ट निकली है, कब तक अप्लाई करना है, फीस कितनी लगने वाली है और सैलरी कितनी मिलने वाली है। तो दोस्तों चलो देख लेते हैं डायरेक्टली ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने ओपन हो चुका है पावर ग्रिड की तरफ से निकला हुआ ऑफिशियल नोटिफिकेशन, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और कौन कौन सी पोस्ट है चलो उसके बारे में बात कर लेते हैं, सैलरीज क्या मिलने वाली है, ये सारी चीज़ें। दोस्तों आप देख सकते हैं पहली जो पोस्ट है वो Field Engineer की पोस्ट है इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट के लिए, और Field Engineer की पोस्ट है सिविल डिपार्टमेंट के लिए। तो Field Engineer की इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट के लिए दोस्तों 48 पोस्ट यहाँ पे निकल के आ चुकी है। अगर कैटेगरी वाइज आप देखना चाहते हो तो देख सकते हो, यो अनरिजर्व के लिए 22 है, ओबीसी के लिए 12 पोस्ट है, एससी के लिए 7, एसटी के लिए 3 और ई डब्ल्यू एस के लिए 4 पोस्ट है और पीडब्ल्यू के लिए 5 पोस्ट है कुल मिला के। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टोटल 48 पोस्ट निकल के आ चुकी है Field Engineer के लिए इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट के लिए। और दूसरा जो है Field Engineer सिविल डिपार्टमेंट के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं 17 पोस्ट निकल के आ चुकी है। उसमें से आप देख सकते हैं अनरिजर्व के लिए 9 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 4 पोस्ट, एससी के लिए 2, एसटी के लिए 1 और ईडब्ल्यूएस के लिए 1 पोस्ट। और दोस्तों अगली पोस्ट है Field Supervisor इलेक्ट्रिकल के लिए 50 पोस्ट निकल के आ चुकी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसमें से अनरिजर्व के लिए 12 पोस्ट है मतलब जनरल कैटेगरी के लिए, और ओबीसी के लिए 13 पोस्ट है, एससी के लिए 7 है, एसटी एससी के लिए 7 है, एसटी के लिए 3 है और ईडब्ल्यूएस के लिए 5 पोस्ट है। तो इस तरह से कुल मिला के 50 पोस्ट फील्ड ऑफिसर इलेक्ट्रिकल के लिए निकल के आ चुकी है। और Field Supervisor सिविल के लिए भी यहाँ पे पोस्ट निकले हैं 22, आप देख सकते हैं। अनरिजर्व के लिए 11 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 5 पोस्ट, एससी के लिए 3, एसटी के लिए 1 और ईडब्ल्यूएस के लिए 2 पोस्ट है और एक सर्विसमैन के लिए 3 पोस्ट है और पीडब्ल्यू के लिए 1 पोस्ट है। तो इस तरह से कुल मिला के 22 पोस्ट निकल के आ चुकी है। तो दोस्तों अच्छी खासी पोस्ट है यहाँ पे Field Supervisor की, तो आप यहाँ पे जरूर अप्लाई कर लीजिए। तो दोस्तों चलो देख लेते हैं बाकी डिटेल्स, जैसे कि एज लिमिट। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं एज लिमिट की बात करें तो आपका 27 अगस्त 2021 को आपका एज 29 साल से ऊपर नहीं होना चाहिए, मतलब मैक्सिमम एज आपका 29 ईयर्स यहाँ पे दिया गया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी आपको देखने को मिलेगा, मतलब टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो ही आप यहाँ पे 29 ईयर्स को पकड़ा जाएगा। बाकी लोगों के लिए यहाँ पे जैसे कि एस सी एस टी के लिए 5 साल और ओबीसी के लिए 3 साल गवर्नमेंट रूल के हिसाब से आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन भी देखने को मिलने वाला है। दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Field Engineer इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पे आपका qualification full time B A B tech होना चाहिए, या तो फिर बी एस सी इंजीनियरिंग किया होना चाहिए, या बी पावर इंजीनियरिंग में आपने किया होना चाहिए। विद 55% मार्क्स के साथ में अगर आप पास हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और डिसिप्लिन की बात करें तो यहाँ पे आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग चलेगा, इलेक्ट्रिकल पावर चलेगा, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स भी चलेगा, और पावर सिस्टम इंजीनियरिंग या पावर इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल, ये सारे ट्रेंड में से कोई भी एक है अगर आपका डिसिप्लिन तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों एक्सपीरियंस की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फील्ड एक्सपीरियंस आपको जरूर है, should have 1 years post qualification experience of design इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन, मतलब इसमें से अगर आपका एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको होना ज़रूरी है। दोस्तों अगली जो पोस्ट है वो है फील्ड इंजीनियर सिविल के लिए, और सिविल के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन बात करें तो आपका यहाँ पे बी या बी टेक किया होना चाहिए, या तो फिर बी एस सी इंजीनियरिंग आपने किया होना चाहिए, या बी पावर इंजीनियरिंग आपने अगर किया है सिविल डिसिप्लिन में तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ आपको 55% मार्क्स होना भी जरूरी है। डिसिप्लिन की बात करें तो आपके यहाँ पे सिर्फ सिविल इंजीनियर होंगे तो ही चलेगा, बाकी इंजीनियर के लिए यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। और आपको यहाँ पे एक साल का एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है। दोस्तों बाकी जो पोस्ट है Field Supervisor की इलेक्ट्रिकल के लिए निकली है, उसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं फुल टाइम रेगुलर तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर में विथ 55% मार्क्स के साथ में, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों बाकी चीज़ें हायर टेक्निकल क्वालिफिकेशन अगर है आपकी like B tech, B M tech, M E, तो आपको यहाँ पे अलाउड नहीं है, मतलब आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। तो आपको सिर्फ डिप्लोमा किया होगा तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों डिसिप्लिन की बात करें तो इलेक्ट्रिकल के लिए जैसे मैंने पहले बताई उसी सेम है, जैसे कि electrical, electrical power, electrical and electronics, power system engineering या पावर इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल में आप अगर आपने किया है, ये आपका डिसिप्लिन है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी पोस्ट दोस्तों अगली जो पोस्ट है Field Supervisor सिविल के लिए जो निकल के आ चुकी है, उसके लिए भी आपको सेम फुल तीन टाइम फुल टाइम तीन साल का डिप्लोमा किया होना चाहिए रेगुलर सिविल इंजीनियरिंग में और विद 55% मार्क्स, तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों बाकी चीज़ें जैसे कि सेम है, हायर क्वालिफिकेशन यहाँ पे नहीं चलेगा, अलाउड नहीं है। और दूसरी बात आपका सिविल इंजीनियरिंग होगा तो ही आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों बाकी चीज़ें चलो हम लोग बात करते हैं बेनिफिट्स की, मतलब सैलरीज के, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम तीस हज़ार से लेके एक लाख बीस हज़ार रुपये तक आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है, मतलब अच्छी खासी सैलरी दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो। तीस हज़ार से लेके एक लाख बीस हज़ार रुपये तक आपको सैलरी मिलने वाली है। उसमें इंडस्ट्रियल डीए होगा, एचआरए होगा, पर्क्स होगा एट थर्टी फाइव परसेंट और बेसिक पे होगा, वो सारे मिला के आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। बेसिक के तौर पर तीस हज़ार रुपये रहेगी, बाकी सारे D A, T A, H R A, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलने वाली है। दोस्तों बाकी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप पोस्ट जो सुपरवाइज़र पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पे तेईस हज़ार से लेके एक लाख पाँच हज़ार रुपये तक आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। मिनिमम तेईस हज़ार दिया गया है सुपरवाइज़र के लिए और मैक्सिमम एक लाख पाँच हज़ार तक आपको यहाँ पे मिल सकता है। तेईस हज़ार आपका बेसिक पे रहेगा, साथ ही साथ इंडस्ट्रियल डीए रहेगा, एचआरए रहेगा, पर्क एट थर्टी फाइव परसेंट रहेगा और प्लस बेसिक पे जो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो अच्छा खासा पगार आपको यहाँ पे मिलने वाला है, तो आपको यहाँ पे ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। दोस्तों रिलैक्सेशन की बात करें, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, यहाँ पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से S C, S T, O B C, N C L, E W S, P W D, अगर आप किसी कैटेगरी से हो तो आपको गवर्नमेंट रूल के हिसाब से आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन मिलने वाला है।
दोस्तों बाकी चीज़ें चलो देख लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको सारी चीज़ें बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं यहाँ पे कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आपको यहाँ पे किस तरह से सिलेक्शन होगा या सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगी आप यहाँ पे देख सकते हैं। Field Engineer के लिए यहाँ पे सिलेक्शन जो है वो रहेगा, टेक्निकल नॉलेज टेस्ट होगी आपकी और दूसरा एप्टीट्यूड टेस्ट होगी, उसी के ऊपर होगा। टेक्निकल नॉलेज टेस्ट के लिए आपको यहाँ पे 50 क्वेश्चंस रहेंगे और उसी के ऊपर इंजीनियरिंग सिलेबस के ऊपर आपके 50 क्वेश्चन रहेंगे और एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए 25 क्वेश्चंस रहेंगे based on logical reasoning, data interpretation, comprehension, vocabulary और data sufficiency and numerical ability. इसी के ऊपर आपको 25 क्वेश्चंस रहेंगे और 50 क्वेश्चन जो है इंजीनियरिंग के ऊपर रहेंगे। ऐसी टेस्ट आपकी दो होगी, टेक्निकल नॉलेज और एप्टीट्यूड टेस्ट, और उसी के ऊपर आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने की चांसेस है। तो दोस्तों मेरिट लगेगा और मेरिट के ऊपर आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। अनरिजर्व के लिए पोस्ट के लिए यहाँ पे 40% मिलना मिनिमम ज़रूरी है और रिजर्व कैंडिडेट के लिए यहाँ पे 30% मिलना ज़रूरी है। दोस्तों Field Supervisor के लिए बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर भी टेक्निकल नॉलेज टेस्ट होगी 50 क्वेश्चन की और डिप्लोमा के ऊपर रहेगी डिपेंड, और एप्टीट्यूड टेस्ट रहेगी 25 क्वेश्चन मार्क्स की। बेसिक वही रहेगा जो लॉजिकल रीजनिंग रहेगा, डाटा इम्प्लीमेंटेशन रहेगा, कॉम्प्रेंशन रहेगा, वोकेबुलरी रहेगा, डाटा सफिशिएंसी रहेगा एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी रहेगा। तो सेम है और उसी के ऊपर आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। एमसीक्यू टाइप की क्वेश्चंस रहने वाले हैं, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगी और एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे, एक मार्क्स पे एक क्वेश्चन रहेगा और इसी तरह से आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। दोस्तों फीस की बात करें, एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इंजीनियर Field Engineer के लिए यहाँ पे इलेक्ट्रिकल एंड सिविल के लिए आपको चार सौ रुपये फीस लगने वाली है और अगर आप Field Supervisor के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो इलेक्ट्रिकल सिविल दोनों के लिए यहाँ पे तीन सौ रुपये फीस आपको लगने वाली है। और अगर आप S C, S T, P W D या एक्स सर्विसमैन में से हो तो आपको यहाँ पे टोटली एग्जाम्पशन है, मतलब आपको कुछ भी फीस भरने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे एस सी एस टी के लिए कुछ भी फी नहीं लगेगी। दोस्तों अप्लाई किस तरह से करना है यहाँ पे दिया गया है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इस वेबसाइट पे आपको जाना है W W W dot power grid dot in पे और उसके बाद में करियर सेक्शन में जाना है, बाद में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ में जाना है, ओपनिंग करना है, उसके बाद में executive positions of all India basis on then engagement of experience personnel on contract basic of the post, ये जो लिखा है उसी के ऊपर क्लिक करना है और उसी के बाद में आपको अप्लाई करना है। उसके लिए क्या क्या लगेगा आप यहाँ पे देख सकते हैं। जेपीजी फाइल में आपको फोटोज़ लगने वाला है, कलर साइज़ का फोटोग्राफ्स, उसके बाद में सिग्नेचर जेपीजी फॉर्मेट में ही रहेगी। ये सारी चीज़ आप यहाँ पे आके चेक कर सकते हैं क्या क्या लगने वाला है। सारे डिटेल्स मैं आपको नहीं बता पाऊंगा तो आप यहाँ पे आके जरूर चेक करना चाहिए। इसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो I think सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। अभी चलो बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, कब तक आपको अप्लाई करना है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया था लेकिन फिर भी बता रहा हूँ, लास्ट डेट आपको यहाँ पे 27 अगस्त देखने को मिल रही है। तो 27 अगस्त के पहले आपको यहाँ पे अप्लाई करना ज़रूरी है। बाकी चीज़ें आप यहाँ पे आके चेक कर लीजिए, मैंने मेन मेन चीज़ें सारी आपको बताई है। I hope सारी चीज़ें आपके समझ में आई होगी। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए, और अगर आप सचमुच गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली Government Jobs के अपडेट्स मिलते रहते हैं। तो दोस्तों आपसे कुछ भी मिस आउट नहीं, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और सब्सक्राइब कर रखने के लिए दोस्तों इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का बटन मिलेगा, सब्सक्राइब लिखा, उसको दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ एक बेल आइकन आएगा, घंटा आएगा, उसको दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए, ताकि जैसे नए वीडियो बना उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। और हाँ दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल की भी लिंक मिलेगी, तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि वहाँ पर भी आपको डेली Government Jobs के अपडेट्स मिलते रहते हैं। तो आपसे कुछ भी मिस आउट ना हो, इसलिए आपको टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करके रखना चाहिए। तो दोस्तों मिलते हैं नए जॉब के साथ में नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।